नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं NEXT nine news. अगर राजस्थान की बात करी जाए तो sachin pilot को लेकर लगातार ये सवाल जारी है कि पायलट की ताजपोशी कब और कैसे होगी। इसका जवाब हमारे और आपके पास भले ही ना हो, लेकिन जो विधायक हैं, पायलट के समर्थक कैंप के माने जाते हैं नेता खिलाड़ी लाल बैरवा, उन्होंने बीते वक्त कहा था कि देखिए बजट जो है वो जब आ जाएगा उसके बाद पायलट की ताजपोशी हो जाएगी। और रायपुर अधिवेशन के बाद तो उन्होंने काफी दावे के साथ ये कहा था कि देखिए sachin pilot की ताजपोशी होना लगभग तय माना जा रहा है। प्रताप सिंह खाचरियावास से भी यही सवाल किया गया, हालांकि उन्होंने इसका कोई स्पेसिफिक जवाब तो नहीं दिया, लेकिन हाँ ये जरूर कहा कि आप अगर मुझे मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं तो मेरे अंदर क्या कमी है। यानी कि पायलट को लेकर जो है वो कोई सीधा जवाब नहीं दे पा रहा है, लेकिन जो पायलट कैंप के नेता हैं, पायलट गुट के नेता हैं, वो लगातार ये दावा कर रहे हैं और पूरे विश्वास के साथ कर रहे हैं कि देखिए पायलट की ताजपोशी जो है वो तय है। हालांकि पायलट जो है वो कुछ दिन पहले गहलोत को लेकर ये कहते हैं कि चलिए समझौता कर लेते हैं। अब ये समझौता क्या डिप्टी सी एम पद को लेकर है या फिर ये समझौता कांग्रेस की आन बान और शान को बचाने के लिए है? क्योंकि आपको बता दें कि sachin pilot जो है उन्हें चाहे गद्दार कहा जाता हो, चाहे कोरोना का नाम दिया जाता हो, लेकिन बावजूद एक ऐसा नेता sachin pilot को कहा जाता है कि जो कांग्रेस से कभी भी बड़ी बगावत नहीं करता, नाराज भले ही होता है, हरियाणा जरूर जाता है, लेकिन जब मनाने पर जो है वो कांग्रेस आती है या फिर प्रियंका गांधी उन्हें मनाने पर आती हैं तो वो मान जाते हैं। तो कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि sachin pilot फिलहाल राजस्थान में इकलौता ऐसा नेता है जो जनता के मुद्दों को भी उठा रहा है, पार्टी के मुद्दों को भी उठा रहा है, बुरे को बुरा कहता है, अच्छे को अच्छा कहता है, लेकिन बावजूद इसके उन्हें मुख्यमंत्री पद का ना सिर्फ उम्मीदवार नहीं बनाया जा रहा है, ना ही उनको लेकर जो है वो फिलहाल ये चर्चाएं की जा रही हैं कि शायद आने वाले वक्त में वो एक बड़ी जिम्मेदारी पार्टी में संभालते हुए नजर आए। ये तक कह दिया जाता है कि शायद उन्हें यू पी का प्रभारी बना दिया जाए, लेकिन उत्तर प्रदेश का प्रभारी बनाने से क्या उनका सपना पूरा होगा? क्योंकि मुख्यमंत्री पद की अगर बात करी जाए, कुर्सी की बात करी जाए, तो एक खींचतान हर पार्टी में देखी जाती है। सिर्फ ऐसा नहीं है कि कांग्रेस के अंदर है, ये बी जे पी में भी है या आम आदमी पार्टी में भी है। हर इंसान जो है वो मुख्यमंत्री पद की कुर्सी पर एक बार जीवन में बैठना चाहता है। लेकिन पायलट की अगर बात करी जाए तो वो थोड़े से अलग हैं। देखिए जनता के मुद्दों को पायलट किस तरीके से उठाते हैं, वो जब किसानों को लेकर रैली करते हैं तो वो कहते हैं कि मेरे पास बहुत कुछ कहने को है लेकिन मैं कह नहीं सकता। अगर किताबों, माफ कीजिएगा, पेपर लीक की बात करी जाए तो पेपर का पेपर लीक होता है, तब भी गहलोत के खिलाफ जो है वो निशाना साध देते हैं और कहते हैं कि ऐसी कौन सी तिजोरी में पेपर था कि लीक हो गया। ऐसा आप उत्तर प्रदेश में नहीं देखेंगे, ऐसा आप मध्य प्रदेश में नहीं देखेंगे, आप किसी भी स्टेट में ऐसा नहीं देखेंगे जो अपना ही मंत्री इस कदर जो है वो अपनी पार्टी के खिलाफ बोल रहा हो। अब आपको क्या लगता है कि पायलट की ताजपोशी इस बड़े पद पर यानी कि मुख्यमंत्री पद पर हो पाएगी या फिर लोकसभा का उन्हें चुनाव लोकसभा चुनाव का इंतजार करना पड़ेगा? ऐसे में अगर राजस्थान के विधानसभा चुनाव कांग्रेस हार जाती है तो फिर तय माना जाएगा कि आने वाले समय में जो भी बड़ा पद होगा वो पायलट को ही दिया जाएगा। इसी सब इसी बड़े सवाल के साथ छोड़े जा रहे हैं। देखते रहिए NEXT nine news. नमस्कार।